नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे प्रिटी एंड पॉपुलर एक्ट्रेस जन्नस दुबैर के सभी सीरियल्स के बारे में तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और लेटस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों जन्नस दुबैर ने अपने एक्टिंग करियर के शुरुआत साल 2010 में सीरियल काशी अबना रहे तेरा कागस कोरा में यंग काशी के रूप में की थी और इनके इस किरदार को लोगों के दोवारा काफी पसंद भी किया गया था इसके बाद इन्होंने साल 2010 से 2011 में मिट्टी की बन्नो सीरियल में यंग अवंती का किरदार निभाया था साल 2011 में फुलवा सीरियल में यंग फुलवा की किरदार निभाया थी तो वहीं साल 2011 से 12 में इन्होंने हारजीत सीरियल में इशिता की भूमी का निभाया थी साल 2014 में सीरियल भारत का विर पुत्र महराना प्रताप में इन्होंने यंग फूल राठोर का किरदार निभाया था। तो वहीं इसी साल 2014 में ही सियासत सीरियल में इन्होंने नूर जहान यानी महरुनिशा का किरदार भी निभाया था। साल 2015 में सीरियल महा कुम्ब एक रहस एक कहानी में इन्होंने यंग माया का किरदार निभाया था और फिर इसी साल 2015 में इन्होंने तुझ से नाराज नहीं जिंदगी सीरियल में रुकसार का किरदार भी निभाया था साल 2016 में सीरियल मेरी आवाज ही पहचान है में इन्होंने यंग कल्यानी की भूमी का निभाई थी तो वही साल 2017 में सीरियल कर्मफल दाता शनी में इन्होंने नीलिमा यानि शनी प्रिया का किरदार निभाया था साल 2017 से 2018 में इन्होंने सीरियल टू आशकी में पंक्ती शर्मा धन राजगीर का किरदार निभाया था साल 2019 में सीरियल आपके आजाने से के पहले सीजन में इन्होंने पंक्ती सिंग का किरदार निभाया था साल 2019 में यह भारती सिंग के शो खत्रा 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 में भी नजार आई थी तो वहीं साल 2021 में बिग बॉस 15 और साल 2022 में बिग बॉस 16 में भी नजार आई थी साल 2022 में इन्होंने रोहिष शेटी के शो, फियर फेक्टर खत्रों के खिलाडी 12 में भी हिस्सा लिया था जिसमें इन्होंने 4 पोजिशन हासिल की थी दोस्तो आपको जन्नत दुबैर का कौन सा किरदार सबसे जादा पसंद है हमें कमेंड में जरूर बताएं और लेटेस्ट अपडेट के लिए अभी सलिबरिटी टीवी हिंदी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें